इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं जो Repeating Decimal Fractions होते हैं उनको हम कैसे सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करें। अब बात करते हैं कि Repeating Decimal Fraction क्या होते हैं। जैसे कि दिया हुआ है 0.333, यानी ये जो 3 नंबर है वो कंटिन्यूसली repeat हो रहा है, तो इसको हम लिख सकते हैं 0.3 बार, ये ऐसे लिख देंगे, यानी कि इस बड़े से फॉर्म को हम एक छोटे फॉर्म में ऐसे लिख देंगे, यानी कि 3 के ऊपर बार, ये बार ये दिखाता है कि जो 3 हमारी नंबर है वो repeat कर रही है। ठीक है, जैसे लिखा है 0.23 23 23, यानी ये जो 23 नंबर है वो कंटिन्यूसली repeat कर रहा है, तो हम इसको ऐसे लिख देंगे 0.23 बार। तो इसका मतलब ये होगा अगर ऐसे कोई नंबर लिखा हुआ है तो इसको इस फॉर्म में चेंज कर सकते हैं, या ऐसे कोई नंबर लिखा है तो उसको इस फॉर्म में हम चेंज कर सकते हैं। तो 0.23 बार यानी 23 नंबर जो होगा वो हर बार repeat करेगा। फिर वहीं पर अगर लिखा है 0.232 5 5 5 5, ऐसे कोई नंबर यानी 5 5 नंबर कंटिन्यूसली आता जा रहा है, इसका मतलब ये है कि 3 2 तो नहीं repeat कर रहा है, लेकिन सिर्फ repeat क्या कर रहा है, हमारा जो 5 नंबर है वो कंटिन्यूसली repeat कर रहा है। तो इसको हम ऐसे दिखाएंगे 0.325 बार। तो यहाँ पे सिर्फ हम बार 5 के ऊपर ही खींचेंगे, जितना पोर्शन हमारा repeat करता होगा हम सिर्फ उतने नंबर के ऊपर ही बार खींचेंगे। तो ऐसे हम लिखेंगे 0.325 और इसको पढ़ते हैं बार। आती है कि ये तो हो गए Repeating Decimal Fraction। अब इनको हम सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करें, जैसे कि 0.3 बार है, अगर हम इसको सिंपलेस्ट Fraction में चेंज करेंगे तो जो हमारा आंसर आएगा आएगा 1/3। तो ये हो गया हमारे Repeating Decimal Fraction और ये हो गया हमारे सिंपल Fraction। तो यहाँ से यहाँ तक की जो प्रोसेस होती है उस प्रोसेस को हम कैसे करेंगे, ये जितने मैं 4 क्वेश्चन यहाँ पे लिया हूँ हर एक क्वेश्चन को मैं बताऊंगा, तो हम ट्रिक के माध्यम से बताएंगे और पूरे एक है तो हम कैसे भी लिखेंगे, तो हर एक चीज़ को मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा दिया है 0.3 बार। इसका मतलब मैंने बताया था कि जो 3 नंबर है वो repeat कर रही है, तो हम इसको हम ऐसे लिख लेंगे 0.333, हम जितना नंबर चाहे उतने नंबर हम यहाँ पे लिख सकते हैं। डैश डैश का मतलब है ये नंबर आगे तक जा सकती है। अब हम क्या करेंगे, इस नंबर को मान लेंगे x, तो यहाँ पे लिख देंगे लेट, हिंदी में लिख लेंगे माना x is equal to this. ठीक है, अब क्या करेंगे, अब ध्यान रखना है कि जितना इसको हम इक्वेशन मान लेंगे 1, ये इक्वेशन हो गई हमारी 1। फिर यहाँ पे जितने नंबर के ऊपर बार होता है, अब यहाँ पे एक चीज ध्यान रखने वाली ये होती है कि अगर जितनी संख्या के ऊपर बार होगा उस हिसाब से हम 10, 100, 1000, 10,000 इनसे हम मल्टीप्लाई करते हैं इसमें। तो यहाँ पे देखो एक संख्या के ऊपर बार है तो हम क्या करेंगे, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर ऐसे क्वेश्चन होता है 0.23 बार और इसको हमें सॉल्व करके सिंपल Fraction बनाना होता तो हम इसमें क्या किससे मल्टीप्लाई करते हैं, 100 से, यहाँ पे इस वाली इक्वेशन में मल्टीप्लाई करते हैं। अगर कोई नंबर होता है 0.234 बार, यानी कि तीनों नंबर के ऊपर बार होता है तो हम इस वाली इक्वेशन को 1000 से मल्टीप्लाई करते हैं, यानी जितनी नंबर के ऊपर बार होगा उस हिसाब से हम 10, 100, 1000, 10,000 जितना होगा उस हिसाब से हम चूज करेंगे। ठीक है, अगर मान लीजिए 5 नंबर्स के ऊपर बार है तो हम 1 लाख से क्या करेंगे इस इक्वेशन में, यानी कि जो नंबर होगा उसमें क्या 1 लाख से हम मल्टीप्लाई करेंगे। समझ गए? चलिए करते हैं क्वेश्चन को।
अब यहाँ पे जो एक नंबर के ऊपर बार है तो हमने बताया था इस इक्वेशन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे लिख देना हमें मल्टीप्लाई इक्वेशन फर्स्ट बाई टेन। किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे टेन इंटू एक्स कितना आ जाएगा, टेन एक्स। अच्छा ये ध्यान रखना, अगर हम कहें ऐड तो टेन प्लस एक्स लिखेंगे, मल्टीप्लाई करें तो टेन इंटू एक्स यानी कि टेन एक्स लिखेंगे। और यहाँ पे zero point three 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 इसको, इसको भी हम क्या करेंगे, टेन से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे इस वाले पार्ट को। और जब हम इस पार्ट को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पॉइंट डेसिमल होगा, इधर खिसक जाएगा, तो जब हमारा आंसर आएगा ten x is equal to three point three three, यानी पीछे जितने चाहे हम थ्री लिख सकते हैं, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन नंबर फर्स्ट ये हो गई, इक्वेशन नंबर टू। इस तरह हम एक इक्वेशन सब में प-, दो इक्वेशन बनेगी, एक पहली और एक दूसरे बनेगी। अब क्या करेंगे, अब सेकेंड वाली इक्वेशन से फर्स्ट वाली इक्वेशन क्या कर देंगे हम, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। अब यहाँ से क्या करें, टेन एक्स, तो ये जो एल एच एस होगा इसके एल एच एस से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, इसका R H S, R H S से क्या होगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो टेन एक्स, यहाँ से एक्स घट जाएगा, one x, ten x minus x, यहाँ पे क्या होगा थ्री पॉइंट थ्री थ्री, हम पीछे जाते थ्री लिख लें, फिर यहाँ पे ये जो सब्ट्रैक्ट होंगे, ठीक, इसमें से क्या सब्ट्रैक्ट होगा जीरो पॉइंट थ्री थ्री। अब यहाँ पे ध्यान रखना, ये पीछे के नंबर हमारे चाहे जितने हैं तो इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये पीछे का जो पोर्शन होगा इसके पीछे के पोर्शन से पूरा घट जाएगा और थ्री में से ये जीरो घटेगा, तो थ्री में से जब जीरो जाएगा तो हमारा क्या बचेगा, सिर्फ थ्री बचेगा। तो यहाँ पे nine x is equal to क्या बचेगा यहाँ पे थ्री, और उसके बाद एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा थ्री अपॉन नाइन। तो इस तरह जो हमारा आंसर आएगा थ्री अपॉन नाइन। अगर हम इसको और सिंपल करेंगे तो हमारा आंसर आएगा वन अपॉन थ्री, क्योंकि थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री थ्री या नाइन। तो इस तरह जो हमारा आंसर आया वो आ गया हमारा वन अपॉन थ्री। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दिया है जीरो पॉइंट वन सेवन बार। अब जीरो पॉइंट वन सेवन बार में क्या मैं इसको ऐसे लिखूंगा, let x is equal to zero point one seven one seven one seven, ऐसे लिखेंगे? नहीं लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो हमें पता है जो बार है वो सिर्फ सेवन के ऊपर है, ना कि वन के ऊपर है। तो यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ हम सेवन को रिपीटेड दिखाएंगे, ना कि हम वन को भी साथ में। तो ये हमारा आंसर गलत होगा, हमारा जो आंसर सही होगा वो होगा वन। अब सेवन को हम जितने टाइम्स चाहें उतने टाइम्स हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये मान लेंगे क्वेश्चन हो गई हमारी फर्स्ट। अब हम क्या करना है, काम वही करना है, हमें ये ध्यान रखना है। अगर एक नंबर के ऊपर बार है तो टेन से मल्टीप्लाई, दो नंबर के ऊपर बार है तो हंड्रेड से, तीन है तो हज़ार है, यानी ए वन थाउजेंड से, तो इस तरह करेंगे। तो यहाँ पे देखो एक नंबर के ऊपर बार है तो यहाँ पे क्या करें, टेन से मल्टीप्लाई करें। तो यहाँ पे लिखना है पूरा multiply by ten in equation one. अब यहाँ पे करेंगे ten into x, ten x आ गया। अब हम zero point one seven seven जितना चाहे उतना लिख सकते हैं, इसको मल्टीप्लाई करेंगे टेन। जब मैं इसको टेन से मल्टीप्लाई करूँगा तो यहाँ पे जो आंसर आएगा हमें पता है ये पॉइंट, अगर यहाँ पे हंड्रेड होता तो यहाँ पे जो ये टू डिजिट्स इधर की तरफ मूव करता, अगर वन थाउजेंड होता तो थ्री डिजिट्स इधर की तरफ मूव करता, लेकिन है टेन तो यहाँ पे सिर्फ वन डिजिट मूव करेगा। तो यहाँ से कहाँ जाएगा वन पे, तो वन पॉइंट सेवन हम चाहे पीछे जितने चाहें उतने लिख सकते हैं। तो ये हो गया हमारी क्वेश्चन नंबर टू।
अब इक्वेशन नंबर वन और टू में बताया था कि टू में से इक्वेशन नंबर फर्स्ट को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट, तो यानी कि equation first minus equation first, यानी यानी लिख देना subtract equation first from equation second. अब यहाँ पे क्या करना है, ten x L H S L H S subtract होगा, ये एल एच एस हो गया और ये हमारा इसका एल एच एस हो गया, तो एल एच एस माइनस यहाँ पे टेन एक्स माइनस एक्स। अब यहाँ पे होगा वन पॉइंट सेवन सेवन, पीछे चाहे जितने हम सेवन लिख लें, और यहाँ पे ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, इसमें से ये वाली इक्वेशन zero point one seven seven, जितना चाहे उतना लिख सकते हैं। अब मैं इसको सब्ट्रैक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो वन पॉइंट सेवन सेवन, जितने चाहे हम उतने सेवन यहाँ पे लिख सकते हैं। अब इस पॉइंट को भी इस पॉइंट से मिला दो, इधर क्या है लेफ्ट हैंड साइड में जीरो है, इसके बाद में क्या लिखा है देखो यहाँ पे इस पीछे पहले पॉइंट पे यहाँ पे वन लिखा है, फिर यहाँ पे सेवन, फिर यहाँ पे सेवन, जितने चाहे यहाँ पे हम सेवन लिख सकते हैं। अब सेवन जीरो सेवन जाएगा जीरो, इस सेवन सेवन जीरो, और सेवन में से वन जाएगा, यहाँ पे बचेगा सिक्स, और यहाँ पे ये डेसिमल, और यहाँ पे आ जाएगा वन, वन पॉइंट सिक्स। पीछे से हम चाहे जितने जीरो लिख सकते हैं उसको फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो यहाँ से हम कंप्लीट पूरे जीरो हटा देंगे, सिर्फ जहाँ तक नंबर है वहाँ तक रखेंगे, तो वन पॉइंट सिक्स। अब यहाँ पे हम लिख लेंगे ten x minus one x, यहाँ पे घट जाएगा। अच्छा ये ध्यान रखना, बहुत लोग ये गलती करते हैं, टेन एक्स में से एक्स घटाएंगे, हम यहाँ पे आंसर सिर्फ लिखेंगे नाइन, जो कि बिल्कुल रॉन्ग है। अगर मैं आपसे कहूँ सौ रुपये आपके पास है और दस रुपये मैं ले लेता हूँ, तो क्या आपके पास सिर्फ नाइन्टी बचेंगे कि नाइन्टी रुपीज़ बचेंगे? क्योंकि जो रुपीज़ थे तो रुपीज़ ही बचेंगे ना, ये ध्यान रखना। ये ना कि अगर हंड्रेड रुपीज़ में से आप टेन रुपीज़ ले लिए गए तो सिर्फ नाइन्टी बचे। अब हम ये नहीं कहते उनके पीछे रुपए, लेकिन उनके पीछे जो रुपए सरनेम लगा तो हम लगाएंगे। वैसे यहाँ पे एक्स कितने थे, टेन एक्स थे, यहाँ पे कितने थे वन एक्स, एक वन एक्स निकला है तो यहाँ पे नाइन एक्स बचेंगे, ना कि सिर्फ नाइन बचेगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे nine x is equal to one point six यहाँ पे बचा, ठीक है। अब क्या करना है, हमें पता है नाइन मल्टीप्लाई में उधर जाएगा तो अपॉन में, तो x is equal to one point six upon nine. और यहाँ जैसे मैं डेसिमल हटाऊंगा, एक डिजिट क्या होगी पीछे की तरफ, डेसिमल के बाद पीछे की तरफ वन डिजिट है तो नीचे की तरफ वन जीरो आ जाएगा, तो जो कि हमारा आंसर होगा सिक्सटीन अपॉन नाइन्टी। अगर हम इसको और सिंपल करना चाहें तो क्या कर सकेगा, एट अपॉन फोर्टी फाइव, क्योंकि टू से हम दोनों को डिवाइड करेंगे, टू एट ज़ा सिक्सटीन एंड टू फोर्टी फाइव ज़ा नाइन्टी होता है, ठीक है। इससे ज़्यादा सिंपल I think नहीं हो सकता है, तो हमारा जो आंसर होगा एट अपॉन फोर्टी फाइव होगा। हमारा जो सी वाला क्वेश्चन है वो सेम इसी पैटर्न पे है, zero point one six three bar. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, टू, अ, जो नंबर है पीछे के वो रिपीट हो रहे हैं, कौन कौन से, सिक्स थ्री। तो हम इसको मान लेंगे लेट, यानी यहाँ हिंदी वाले लिख लेंगे let x is equal to x y z, कुछ भी मान सकते हैं, यहाँ पे जरूरी नहीं कि हम एक्स ही माने, कुछ भी मान सकते हैं, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वन पॉइंट सिक्स थ्री, सॉरी यहाँ पे लिखा zero point one six three six three, तो यहाँ पे सिक्स थ्री रिपीट हो रहा है, तो हम सिक्स थ्री को हम जितनी बार चाहें उतनी बार लिख सकते हैं, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। अब काम वही करना है, अगर पीछे टू डिजिट के ऊपर बार है तो हंड्रेड से वन पे है तो टेन से, और अगर थ्री डिजिट के ऊपर बार है तो वन थाउजेंड से। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे लिख देना मल्टीप्लाई इक्वेशन वन बाई हंड्रेड, क्या करेंगे हंड्रेड, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ आंसर आ जाएगा टेन, हंड्रेड इंटू एक्स, तो हंड्रेड एक्स आ जाएगा। और यहाँ पे zero point one six three six three जितना चाहे उतना लिख सकते हैं, और यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा डॉट डॉट डॉट, और यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें। अब यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, मैंने बताया था कि अगर हंड्रेड है तो ये डेसिमल टू डिजिट इधर की तरफ मूव करेगा, वन थाउजेंड है तो थ्री डिजिट उधर की तरफ मूव करता है। तो यहाँ जाएगा sixteen point three six three six, जितना चाहें हम इतना लिख सकते हैं। तो ये हो गई हमारी क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये सॉरी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मैंने डाला नहीं था, ये हो गई। अब काम वही करना है, subtract equation first from equation second, ऐसे लिखेंगे। अब हंड्रेड एक्स मैंने बताया था L H S subtracted from L H S and R H S subtracted from R H S. तो यहाँ पे hundred x minus x is equal to sixteen point three six three six three, ऐसे डायरेक्ट जितना चाहे उतना लिख सकते हैं। और फिर यहाँ से ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा zero point one six three six. और इसको जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो मैं सब्ट्रैक्ट करना आपको बता देता हूँ कि सबसे पहले जो भी नंबर जिसमें सब्ट्रैक्ट करना उसको टॉप पे लिखेंगे, तो sixteen point three six three six three six, इसको पॉइंट से पॉइंट बनाना है। एल एच एस की तरफ यहाँ पे पहले जगह पे है जीरो और आर एच एस की तरफ पहले जगह पे है वन, फिर है सिक्स, फिर थ्री, फिर सिक्स थ्री, यानी फिर नंबर यही क्या होंगे, रिपीट होंगे। तो इनको मैं डॉट कर देता हूँ। यहाँ पे सिक्स में से सिक्स जाएगा जीरो, थ्री में से थ्री जाएगा जीरो, सिक्स में से सिक्स जाएगा जीरो और थ्री में से वन जाएगा, यहाँ पे टू बचेगा। डॉट से डॉट मिला देंगे, यहाँ पे सिक्स होगा और यहाँ पे आया वन। तो हमारा आंसर आया सिक्सटीन पॉइंट टू। बाकी के जीरो की कोई ज़रूरत नहीं है, तो इनको हम कोई लिखने की ज़रूरत हमारी नहीं रहेगी। <clears throat> सब्ट्रैक्ट करने पे जो हमारा आंसर आएगा सिक्सटीन पॉइंट टू, मैं इसको नोट कर लेता हूँ सिक्सटीन पॉइंट टू। और इधर हंड्रेड एक्स में से वन एक्स जाएंगे तो नाइन्टी नाइन एक्स बचेंगे, याद ध्यान रखना पीछे में एक्स जरूर लगाना है। तो नाइन्टी नाइन एक्स और यहाँ पे 99 मल्टीप्लाई में, क्योंकि हमें फाइंड करना है एक्स की वैल्यू, क्योंकि हम एक्स मान के चले तो उस वैल्यू को हमें फाइंड करना है। तो एक्स आ जाएगा sixteen point two upon ninety nine और यहाँ पे जैसे पॉइंट हटाएंगे तो हमारा आंसर आएगा ज़ीरो। अभी तक जो मैं क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ ये एक लॉन्ग मेथड्स के, तो अगर आपको लिखना है तो हम कैसे कैसे लिखेंगे, मैं आपको लास्ट में इन चारों क्वेश्चंस की ट्रिक भी बताऊंगा कि हम इन विदिन थर्टी सेकेंड या ट्वेंटी सेकेंड में कैसे सॉल्व कर सकते हैं बिना कुछ ये सब पूरी प्रोसेस किए। तो आप लास्ट तक वीडियो देखिएगा ताकि आपको पता चलेगा कि हम ट्रिक के माध्यम से इन क्वेश्चन को कितनी आसान तरीके से कर सकते हैं। जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग है, क्योंकि अभी तक हमने पढ़ा कि जीरो के बाद के जो नंबर थे वो रिपीट होते थे, आगे कुछ नहीं दिया होता था, वो सिर्फ जीरो दिया होता था। तो वो हम लगता था कि चलो ये क्वेश्चन समझ गए आसान, लेकिन ये थोड़ा थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन आप अच्छे समझ जाएंगे। अब करना क्या होगा, इन इस क्वेश्चन को हमें इन्हीं क्वेश्चन के फॉर्म में ही चेंज करना पड़ेगा। कैसे, जैसे लिखा है थ्री पॉइंट वन फोर, इसको हम लिख सकता हूँ three plus zero point one four bar, ठीक, ऐसे लिख सकता हूँ क्योंकि हमें पता है, ऐसे मान लीजिए लिखा है three zero point two and zero point zero zero five, इन तीनों को अगर हमें ऐड करना है तो हम कैसे ऐड करेंगे? ऐड करने का तरीका हमें पता है कि कोई भी नंबर अगर लिखा है एक्स वाई जेड कोई भी नंबर, तो उस नंबर के जो, अ, डेसिमल होता है उस नंबर के जस्ट पीछे होता है, जस्ट पीछे होता है। जैसे कि आपने देखा होगा बैंकों में लिखा अगर पाँच रुपये है तो ऐसे फाइव, आप बस जो बैंक पासबुक उसको प्रिंट कराइए तो ऐसे नंबर लिखे फाइव पॉइंट जीरो, अगर सौ रुपये आपने लिखा है तो लिखा सौ पॉइंट जीरो जीरो, यानी पॉइंट के बाद हम जितने चाहे उतने नंबर लिख सकते हैं और हर एक नंबर के बाद में पॉइंट होता भी लिख सकता हूँ थ्री पॉइंट जीरो, ठीक है, क्योंकि चाहे हम ऐसे लिखें या फिर ऐसे लिखें बोथ are same. मैंने लिख दिया इसको थ्री पॉइंट जीरो, अब पॉइंट से पॉइंट मिलाए, इस तरफ क्या है जीरो, तो यहाँ पे जीरो, इस तरफ क्या है टू, तो इस तरफ टू लिख लिया। अब यहाँ से पॉइंट से पॉइंट मिलाए, इस तरफ जीरो है, यहाँ पे जीरो लिख लिया, इस तरफ फर्स्ट प्लेस पे है जीरो। अब यहाँ पे बाकी के इसमें तो दोनों प्लेस दिए नहीं है, लेकिन इसमें दो प्लेस और दिए हैं, तो जीरो एंड फाइव। अब यहाँ पे खाली है, वहाँ पे हम जीरो फिल कर लेंगे क्योंकि हमें ऐड करने में थोड़ा अंडरस्टैंडिंग अच्छी रहेगी। यहाँ पे फाइव, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे टू, यहाँ पे डेसिमल, डेसिमल लेके बिल्कुल एक सीध में होंगे, ठीक है, ध्यान रखना बिल्कुल एक सीध में होंगे। और यहाँ पे ये थ्री आ गया, तो हमारा आंसर आया थ्री पॉइंट टू जीरो फाइव। तो इस तरह हम ऐड करते हैं। तो अगर हम इसको ऐड ऐसे करते हैं तो इसको हम ब्रेक भी ऐसे कर सकते हैं। तो ये आपको समझाने के लिए था कि इसको हम, अ, कैसे ऐसे तोड़ सकते हैं, तो ये पूरी प्रोसेस आपको समझ में आई होगी। अब मैंने इसको ऐसे ब्रेक कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इस वाले पोर्शन को बिल्कुल हम अलग रखेंगे, इस वाले पोर्शन को जैसे मैंने, अ, प्रोसेस को हम इस वाले क्वेश्चन की तरह करेंगे क्योंकि यहाँ पे दोनों नंबर के ऊपर बार था। अब यहाँ पे क्या करना है, इसको मैंने ब्रेक कर लिया three plus zero point one four bar. अब वन फोर बार क्या है, अ, इसको मैं मान लूँगा let x is equal to zero point, uh, one four bar. अब यहाँ पे इसको मैं अगर मैंने मान लिया है तो इसको ये भी लिख सकता हूँ थ्री प्लस एक्स। अब इसका हमें आंसर फाइंड करना है, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ से एक क्वेश्चन बन गया कि इस एक्स फाइंड करके इसमें ऐड करेंगे, फिर जो हमारा आंसर है वही हमारा रिजल्ट होगा। अब यहाँ पे एक्स मैंने इसको मान लिया है तो इसको लिख सकता हूँ x is equal to zero point one four one four, क्योंकि फोर्टीन जो है पूरा नंबर रिपीट कर रहा है, जिसका इतने बार हम लिख सकते हैं। इक्वेशन नंबर फर्स्ट ये हो गई, इसको मल्टीप्लाई करेंगे टेन, हंड्रेड या वन थाउजेंड, तो अब इसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा हंड्रेड एक्स, और यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि जब हंड्रेड से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो दो पॉइंट इधर खिसक जाएंगे, तो आंसर आ जाएगा हमारा फोर्टीन पॉइंट फोर्टीन, और यहाँ पे जितने चाहे उतने फोर्टीन हम रिपीट करके लिख सकते हैं। तो इक्वेशन नंबर टू आ गई। अब सब्ट्रैक्शन सेकंड में से इक्वेशन फर्स्ट को हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब यहाँ पे हंड्रेड एक्स में से वन एक्स सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, यानी ये वाला, और fourteen point fourteen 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 में से, अ, डेड डैश इसमें सब्ट्रैक्ट हो जाएगा हमारा zero point one four one four और जब यहाँ से हंड्रेड एक्स में से वन एक्स आएगा तो आ जाएगा ninety nine x is equal to fourteen point fourteen fourteen में से जीरो पॉइंट फोर्टीन यहाँ से सब्ट्रैक्ट होता है हमारा आंसर इससे बचेगा फोर्टीन ही आंसर बचेगा, और यहाँ से एक्स आंसर आ जाएगा फोर्टीन अपॉन नाइन्टी नाइन। तो इस तरह इस वाले क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे अभी नहीं आया, यहाँ पे सिर्फ एक्स की वैल्यू आई, लेकिन हमारा एग्जैक्ट आंसर तब आएगा जब हम इसमें थ्री ऐड करेंगे। तो हम थ्री ऐड करके आपको बताते हैं। ऐसे लिखा है यहाँ पे थ्री प्लस एक्स जगह पे कितना लिखना है हमें, फोर्टीन अपॉन नाइन्टी नाइन। हमें पता है इसके नीचे वन मान लेंगे और इस पूरे नंबर को नाइन्टी नाइन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, नाइन्टी नाइन से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा twenty seven and twenty nine upon ninety nine plus fourteen upon ninety nine. जब बेस सेम हो गया तो क्या होगा, ऊपर ऐड हो जाएगा two nine seven plus fourteen. जब हम इसको जब ऐड करें तो आंसर आएगा three one one upon ninety nine. यही हमारा क्या होगा इस वाले क्वेश्चन का आंसर। मैं आपको इन चारों क्वेश्चन को ट्रिक के माध्यम से कैसे सॉल्व करेंगे वो मैं बताता हूँ वन बाय। सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है जीरो पॉइंट थ्री बार। इसमें क्या होता है कि अगर पॉइंट के बाद जो भी नंबर है उसमें एक नंबर है या फिर दो नंबर है, पूरे नंबर के ऊपर बार है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम वो नंबर नोट कर लेंगे और नीचे उतने हम क्या लिखेंगे नाइन लिख लेंगे। वो नंबर नोट कर लेंगे और नीचे उतने नाइन लिख लेंगे, तो यही हमारा आंसर होता है। इसको डिवाइड करेंगे आ जाएगा वन अपॉन थ्री। वैसे लिखा है इसे जीरो पॉइंट टू थ्री बार। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जितना नंबर ऊपर लिखा हुआ है ट्वेंटी थ्री मैंने ऊपर लिख लिया, दो नंबर के ऊपर बार है तो नीचे दो नाइन, तीन नंबर अगर नंबर के ऊपर बार होता है तो नीचे थ्री नाइन्स होते हैं। तो ये इसके डायरेक्ट आंसर हो जाएंगे। लिखा है जीरो पॉइंट वन सेवन बार। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें इस पॉइंट के बाद जितने भी नंबर हैं पूरा का पूरा number as it is note कर लेना है। फिर हमें क्या करना है, जितने पार्ट के ऊपर बार नहीं है, ध्यान सुनना, जितने ऐसा जो जो भी नंबर है जिसके ऊपर बार नहीं है उस नंबर को उठा के यहाँ पे पीछे लिखना है। तो देखो मैंने सबसे पहले पूरा नंबर यहाँ पे नोट किया, अब इस वाले नंबर के ऊपर बार नहीं है तो इसको उठा के मैंने यहाँ पे नोट कर दिया। अब क्या करना है, जितने नंबर के ऊपर बार है उतने नाइन नीचे लिखेंगे। तो यहाँ पे सेवन एकमात्र एक ऐसा नंबर इसके ऊपर बार है तो यहाँ पे एक नाइन लिखेंगे। और जितने पॉइंट के बाद जितने ऐसे नंबर हैं जिनके ऊपर बार नहीं है उतने यहाँ पे जीरो लिखेंगे। जो हमारा आंसर आएगा सिक्सटीन अपॉन नाइन्टी आएगा। मैंने देखो इसी को मैंने देखो सॉल्व करके बताया था, चाहे आप रिवाइंड करके देख सकते हैं। तो आंसर आया था हमारा एट अपॉन फोर्टी फाइव, मैंने दो से इसको डिवाइड किया था, तो वही आंसर यहाँ पे भी आ गया। हमारा जो नेक्स्ट है zero point one six three bar. अब इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, मैंने बताया था सबसे पहले ये कंप्लीट नंबर को एक जगह नोट कर लो। कंप्लीट नंबर मैंने नोट कर लिया। फिर हमें ये देखना है कि पॉइंट के बाद ऐसा कौन सा नंबर है जिसके ऊपर बार नहीं है, तो यहाँ पे भी सिर्फ वन ही है। अगर मान लो वन की जगह सेवन लिखा तो सेवन यहाँ पे लिखेंगे, टेन लिखा तो टेन लिखेंगे, या फिर जो भी है एक्स वाई जेड जो भी नंबर होगा उस पूरे नंबर को यहाँ पे लिखेंगे, तो वन हो गया। अब अब हम क्या करना है, अब हमें जितने नंबर के ऊपर बार है उतने नीचे लाइन, तो दो नंबर ऐसे हैं जिनके ऊपर बार है तो उतने नीचे नाइन हो गए, और एक नंबर ऐसा है जिसके ऊपर बार नहीं है तो उतने जीरो हो गए। तो हमारा आंसर है one six two upon नाइन नाइन ज़ीरो। तो इसमें भी वैसा ही करेंगे, मैंने, अ, थ्री को अलग कर लेंगे और ज़ीरो पॉइंट, अ, फोर्टीन बार को हम ऐसे कर लेंगे। अब जो यहाँ पे है वो बिल्कुल सिंपल तरीका है, थ्री अलग हो गया, प्लस इसको हम कैसे लिखेंगे, फोर्टीन के पॉइंट के बाद फोर्टीन को पूरा बाहर है तो फोर्टीन अपॉन नाइन्टी नाइन, यही हमारा क्या हो गया आंसर। और इसे को मैंने देखो किया था वन मान के यहाँ पे नाइन्टी नाइन से ऊपर मल्टीप्लाई, नाइन्टी नाइन से नीचे मल्टीप्लाई, और जो आंसर आया था two nine seven I think आया था, और अपॉन नाइन्टी नाइन नीचे आया था, प्लस फोर्टीन अपॉन नाइन्टी नाइन आया था, और मैं जो इसको ऐड किया था तो हमारा आंसर आएगा three one one upon ninety nine, जो कि जस्ट अभी आया था। I hope आपको ये चारों क्वेश्चन और उनसे रिलेटेड ट्रिक्स, डेसिमल नंबर को मैं कैसे ऐड करना है वो भी समझ गए होंगे, और कैसे हम ट्रिक के माध्यम से करना चाहें तो कैसे करेंगे। अगर आप कोई सिक्स सेवन एट्थ नाइन टेंथ इस क्लास के स्टूडेंट है तो आपको प्रॉपर वे में करना होगा, तो वो भी मैंने सबसे पहले बताया। और अगर आप कंपटीशन लेवल के स्टूडेंट हैं तो आप ट्रिक के माध्यम से जल्द से जल्द इन क्वेश्चन को कैसे करेंगे, तो मैंने उन सारी, अ, सारे तरीकों को बताया। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।